हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बिजनेस ट्रेड से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। दोस्तों, इस टॉपिक से भी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप बीकॉम के स्टूडेंट हैं या किसी ऐसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं जिसमें Commerce के क्वेश्चन आने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आइए दोस्तों, आज के क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी है IMF, IFC, IBRD, WTO। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी है, ऑप्शन डी हो जाएगा सही, WTO, world trade organisation. आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, भारत की किस नकदी फसल से निर्यात के द्वारा अधिकतम विदेशी मुद्रा की आय प्राप्त होती है? कॉफी, चाय, तंबाकू, जूट। ये क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों एग्जाम में, इसको ध्यान से देखिएगा। भारत की किस नकदी फसल से निर्यात के द्वारा अधिकतम विदेशी मुद्रा की आय प्राप्त होती है? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, चाय, ठीक है, टी। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF का मुख्यालय कहाँ है? चीन, वॉशिंगटन, रूस, अमेरिका। IMF का मुख्यालय कहाँ पर है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वॉशिंगटन में। अगला क्वेश्चन, मुक्त व्यापार से क्या तात्पर्य है? आइए देखते हैं। ऑप्शन ए है, आयात एवं निर्यात पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। ऑप्शन बी है, आयातित वस्तुएं कर मुक्त होती हैं। ऑप्शन सी, आयात और निर्यात पर कोई शुल्क नहीं होता है। ऑप्शन डी, आयात को कम किया जाता है। मुक्त व्यापार से क्या तात्पर्य है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट करिए। दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आयात एवं निर्यात पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। पांचवा question, brain even ओ ब्रेक इवन बिंदु क्या है? ठीक है, यहां पूछा जा रहा है ब्रेक इवन बिंदु क्या है। आइए देखते हैं। इसका लाभ हानि से कोई संबंध नहीं है। वह स्थिति जब फर्म लाभ उठा रही है, वह स्थिति जब फर्म को ना लाभ और ना ही हानि हो रही हो, वह स्थिति जब फर्म हानि उठा रही है। ब्रेक इवन बिंदु क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, वह स्थिति जब फर्म को ना लाभ और ना ही हानि हो रही हो, ठीक है, उसे कहते हैं ब्रेक इवन बिंदु। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ट्रेड पॉइंट की स्थापना का क्या उद्देश्य है? आयात निर्यात का आदान प्रदान करने वाले देश, विदेशी बैंकिंग व्यापार का आदान प्रदान केंद्र, आयात निर्यात संबंधी सूचनाओं का आदान प्रदान करने वाले देश, सीमा शुल्क एकत्रित करने का केंद्र। ट्रेड पॉइंट की स्थापना का क्या उद्देश्य है? यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। क्या उद्देश्य है? आयात निर्यात संबंधी सूचनाओं का आदान प्रदान करने वाले देश। ठीक है दोस्तों, वीडियो के सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा, यहाँ से आपके एक से दो नंबर के क्वेश्चन आ सकते हैं। और अगर आप बीकॉम के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए सभी क्वेश्चंस जानना जरूरी है। अगला क्वेश्चन, विगत कुछ वर्षों में भारत के विदेशी व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आयात कम हुआ है लेकिन निर्यात बढ़ा है, आयात कम हुआ है, निर्यात कम हुआ है, आयात और निर्यात दोनों बढ़ा है। विगत कुछ वर्षों में भारत के विदेशी व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहां सही आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन डी, आयात और निर्यात दोनों बढ़ा है। अगला question, India bond equity fund की स्थापना कब की गई? 1990 में, 1995 में, 2003 में या 2005 में? इंडिया बॉन्ड इक्विटी फंड की स्थापना कब की गई? यहाँ सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 2003 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा निर्यात मद है? दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। रेल और आभूषण, रसायन, रेडीमेड कपड़े, चमड़ा एवं जूते। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा निर्यात मद है? सबसे बड़ा निर्यात मद क्या है? यहाँ सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रेल और आभूषण। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय चमड़े का सर्वाधिक निर्यात किसको किया जाता है? जर्मनी, अमेरिका, रूस, इंग्लैंड।
भारतीय चमड़े का सर्वाधिक निर्यात किसको किया जाता है? यहाँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, किसको किया जाता है? इंग्लैंड को। ठीक है दोस्तों, वीडियो के क्वेश्चन पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपका किसी प्रकार का सुझाव है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, जहाँ भी आपका स्टडी ग्रुप है वहाँ पे वीडियो को शेयर करिए। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल के वर्षों में भारत में आयात के सबसे बड़े मद हैं पेट्रोलियम पदार्थ एवं रासायनिक उर्वरक, ज्वेलरी एवं पेट्रोलियम पदार्थ, पेट्रोलियम पदार्थ एवं अनाज, पूंजीगत वस्तुएं एवं पेट्रोलियम पदार्थ। हाल के वर्षों में भारत में आयात के सबसे बड़े मद हैं। सबसे बड़े मद क्या है दोस्तों? यहाँ सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पूंजीगत वस्तुएं एवं पेट्रोलियम पदार्थ। अगला क्वेश्चन, भारत का अधिकतम विदेशी व्यापार किसके साथ होता है? यह भी अच्छा क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम्स में पूछा जा सकता है और आपको पता होना चाहिए। इंग्लैंड, रूस, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, जापान। भारत का अधिकतम विदेशी व्यापार किसके साथ होता है? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के साथ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान कहाँ स्थित है? अहमदाबाद, नई दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद। इसको आप कमेंट करके बताइए इसका आंसर। भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान कहाँ स्थित है? दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, जहां पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और भी वीडियोस के अगर पीडीएफ चाहिए तो आपको वहां पे मिल जाएंगे। टेलीग्राम का लिंक आपको मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, आप ज्वाइन करिए और वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, भुगतान संतुलन में सम्मिलित होता है ऋण, अदृश्य व्यापार, दृश्य व्यापार, इनमें से सभी। भुगतान संतुलन में सम्मिलित होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। ठीक है, ऋण, अदृश्य व्यापार, दृश्य व्यापार। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में किस वस्तु का आपूर्ति में भारत का एकाधिकार है? अभ्रक, बॉक्साइट, लोहा, तांबा। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में किस वस्तु का आपूर्ति में भारत का एकाधिकार है? यहां सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, अभ्रक का। ओके, सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। हमारे लिए वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए। हम आगे भी आपके लिए इसी प्रकार के क्वेश्चंस लाते रहेंगे, आप देखिएगा ज़रूर। आप हमारे और भी क्वेश्चंस देखिए पुराने वाले पिछली वीडियो के, जहाँ पे आपको बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन मिलेंगे, आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी Commerce की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए दोस्तों बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे हमारी कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।